Hi everyone, once again welcome back to my channel. तो आज का वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है आपकी चॉइस का वीडियो। मैंने थोड़े दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट शेयर किया था आप लोगों के साथ में, दो लहंगे बताए थे उसमें कि कौन से शेयर करने हैं एंड आप लोगों ने आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए एंड उसके बाद कमेंट्स जो थे सबसे ज़्यादा थे कि दीदी दोनों शेयर करो। तो आज मैं चार लहंगे आपके साथ शेयर करूँगी, दो तो सेम वही वाले हैं, दो और है एंड इन सबको मैंने बाय किया है lehenga studio से। जो lehenga studio है अभी एक नई वेबसाइट है, जस्ट अभी लॉन्च हुई है, तो मैंने सोचा रिव्यू करके देखते हैं कैसे निकलता है, बिकॉज जो इसके लहंगे मुझे दिख रहे थे वो काफ़ी अच्छे दिख रहे थे एंड काफ़ी लेटेस्ट कलेक्शन भी था। तो मैं आज आपके साथ वही लहंगा शेयर करूंगी एंड बहुत ही जेन्युइन वेबसाइट है, यहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। Easy exchange and return policy है। सभी जो लहंगे शेयर कर रही हूँ सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो शेयर कर रही हूँ, बहुत ही अमेजिंग लहंगे हैं, इस तरीके की पैकेजिंग में आपको मिल जाएंगे, जिप कवर मिलेगा आपको। एंड पिक्चर में देखने के बाद है ना सीरियसली मुझे इतना पसंद आ रहा था ना ये वाला लहंगा। एक तो कलर इतना ब्यूटीफुल था, दूसरा इसका जो वर्क किया था वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था। अब देखते हैं निकला कैसा है, मैंने भी अभी तक खोल के नहीं देखा। आपको जिप कवर में पैकेजिंग में मिल जाएगा, पूरा है जो सी ग्रीन कलर का आपको ये लहंगा मिलेगा एंड पूरा जो है लहंगा नेट का है। सबसे पहले मैं आपको खोल के बताती हूँ इसका लहंगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है देखने में। वेट, इस तरीके का आपको ये वाला लहंगा देखने को मिल जाएगा। ये पूरा ना जो नेट फैब्रिक में है, जिससे वो फ्लेयर आता है ना, काफ़ी फ्लेयरी लहंगा है। लाइक जो बारबी स्टाइल जो गाउन होती है बारबी स्टाइल, उस टाइप में पूरा फ्लेयर आएगा। एंड आप देख सकते हो इस तरीके का आपको ये नेट का लहंगा मिल जाएगा। पूरा सी ग्रीन कलर में लहंगा है, ऊपर में वेस्ट आपको इस तरीके की मिल जाएगी। वेस्ट पे जो है ना पूरे सीक्वेंस इन्होंने लगाए हुए हैं, ये पूरे हैं जो सीक्वेंस है गोल्डन सीक्वेंस है। वेस्ट साइज है इसका अप टू 42, यानी कि आपके एक्सएल और डबल एक्सएल साइज में भी आराम से आ जाएगा। एंड पूरा लहंगा है जो आपको नेट का मिल जाएगा। मतलब देखने में ऐसा लग रहा है ना कितना ज़्यादा हैवी है, बट नेट का फैब्रिक है ना तो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट भी है, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। एंड पूरा आपको इस तरीके का सी ग्रीन कलर का लहंगा मिल जाएगा। और ये जो ऊपर इन्होंने लाइनिंग वाला पैटर्न दिया हुआ है ना, ये पूरा जो है सीक्वेंस है, गोल्डन वाले सीक्वेंस लगाए हुए हैं। एंड नीचे की साइड आपको इस तरीके का रफल डिज़ाइन देखने को मिलेगा लहंगे में, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। ऊपर से तो प्लेन आएगा एंड नीचे जाते जाते आप देखो इस तरीके का, मैं आपको ट्राई कर रही हूँ पूरा दिखा दूँ एक बार। इस तरीके का आपको रफल डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा। काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, पहनने के बाद है ना इतना मस्त वाला फ्लेयर आएगा इसका।
बहुत अच्छा लगेगा। अंदर की साइड आपको इस तरीके की इसमें लाइनिंग मिल जाएगी। प्राइस मैं स्क्रीन पर डाल दूंगी, क्लिप में ऐड कर दूंगी पहनने के बाद कैसा लगता है। एंड ये पूरा गोल्डन सीक्वेंस का नेट फैब्रिक में लहंगा है। नीचे की साइड इन्होंने है ना कैन कैन दिया हुआ है, इसमें इस तरीके की कैन कैन और लाइनिंग दोनों देखने को मिल जाएगी। तो बस आपको लाना है और पहनना है, बस आपको एक साइड से स्टिच कराना है क्योंकि ये लहंगा आपको सेमी स्टिच मिल जाएगा। एंड बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही गर्लिश लहंगा है, लाइट वेट है, फॉर इंगेजमेंट के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। कलर इस तरीके के थोड़े अट्रैक्टिव से कलर है एंड uh, काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में भी है, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा लगेगा। तो इस तरीके का आपको ये वाला लहंगा मिल जाएगा। अब मैं बताती हूँ आपको इसका ब्लाउज। आप पिक्चर में देखना पूरा ब्लाउज आपको सीक्वेंस दिया हुआ है, तो इस तरीके का ही आपको ये सीक्वेंस वाला ब्लाउज मिल जाएगा। उसमें दिया हुआ है आपको स्लीवलेस बनवाना है एंड मुझे पर्सनली स्लीवलेस ब्लाउज बहुत पसंद है। तो इस तरीके का, एक सेकेंड, इस तरीके का इन्होंने फैब्रिक दिया हुआ है। ये आपको ऐसे शिमर का जो फैब्रिक दिया हुआ है इस तरीके का शाइन वाला गोल्ड, मतलब बिल्कुल जो रोज़ पिंक कलर होता है उस पिंक कलर का फैब्रिक है ये। एंड उसके ऊपर इन्होंने ये वाला डिज़ाइन दिया हुआ है। ये फ्रंट साइड के लिए इन्होंने दिया हुआ है, पूरा सीक्वेंस का है गोल्डन। एंड बैक साइड के लिए भी एज it is इन्होंने सेम दिया हुआ है। मतलब है ना, इन्होंने फैब्रिक काफ़ी अच्छा दिया है। अगर आप चाहो तो स्लीव्स वगैरह बनवा सकते हो। पूरा फैब्रिक मिलके पूरा इतना बड़ा है, मतलब 90 सेंटीमीटर या 1 मीटर का फैब्रिक है, जो कि आपके एक्सेल और डबल एक्सेल साइज में आराम से आ जाएगा। एंड पूरे पे आपको गोल्डन सीक्वेंस देखने को मिल जाएंगे। सीक्वेंस की क्वालिटी देख लो आप, बिल्कुल पास पास लगाए हुए हैं और बिल्कुल भी ऐसे हट नहीं रहे हैं, उस तरीके का नहीं है, बिल्कुल अच्छे से इन्होंने स्टिच किया हुआ है। प्राइस के अकॉर्डिंग वर्थ it है एंड काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में भी है, अभी न्यू ही आया है ये वाला लहंगा, तो डेफिनेटली आप परचेस कर सकते हो। एंड इसका जो दुपट्टा है वो तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। सी ग्रीन कलर का दुपट्टा है, ये नेट में थोड़ा थोड़ा ऑरेंजा सिल्क मिक्स है एंड इस तरीके का आपको दुपट्टा देखने को मिलेगा। पूरे पे आपको पर्ल वाली लेस देखने को मिल जाएगी साइड में चारों तरफ इस तरीके से। एंड पूरे पे आप देख सकते हो ये सीक्वेंस के बूटे बनाए हुए हैं छोटे छोटे। चौड़ाई आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है। लेंथ भी इन्होंने काफ़ी अच्छी दी है, सवा दो मीटर की लेंथ है, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। लाइट वेट दुपट्टा है एंड डेफिनेटली इस लहंगे को बाय कर सकते हो, वर्थ it भी है एंड गर्लिश भी है, कलर भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। तो ये वाला लहंगा आप कुछ आपको इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। अब जो नेक्स्ट लहंगा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये है स्काई ब्लू कलर का लहंगा एंड ये भी पिक्चर में देखने पे बहुत सुंदर लग रहा था, डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था। एंड इस तरीके की पैकेजिंग में आपको मिल जाएगी। खोल के बताती हूँ कैसा है, एक सेकेंड। जो लहंगे हैं सारे बहुत अच्छे से रैप होके आए हैं, पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है इन लहंगों की। पूरा है जो पेपर वाला मिरर वर्क किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको ऊपर से बताती हूँ, ये वाला लहंगा काफ़ी ब्यूटीफुल है, लाइट वेट है एंड ये है जो फैब्रिक इन्होंने यूज़ किया है इसमें नेट फैब्रिक है। एंड पूरा आप वेस्ट देखो, पहले वेस्ट काफ़ी अच्छी दी हुई है इन्होंने, अप टू 42 अप टू 44 है, यानी कि एक्सेल डबल एक्सेल साइज में आपके आराम से आ जाएगी। फिर ऊपर आपको लाइनिंग वाला पैटर्न मिल जाएगा एंड नीचे की साइड जाते जाते आपको इस तरीके का ब्रॉड बॉर्डर देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छा ब्रॉड बॉर्डर है, साइड में इमेज लगा दूंगी किस तरीके का लहंगा है। और इन्होंने जो आ, इसमें लगाए हुए ना मिरर से प्लास्टिक मिरर है, जो पेपर वाले मिरर आते हैं पेपर वर्क वो ही इन्होंने किया हुआ है। एंड ये पूरा लहंगा आपको सेम स्टिच देखने को मिल जाएगा। अंदर की साइड आपको लाइनिंग देखने को मिल जाएगी। इसमें कैन कैन इसमें अंदर लगाई हुई है, आपको अलग से लगवाने की ज़रूरत नहीं है। फ्लेयर काफ़ी अच्छा है। उस लहंगे का फ्लेयर तो अगर मैं बात करती हूँ तो फोर मीटर के आसपास फ्लेयर है, काफ़ी फ्लेयरी आएगा वो पहनने के बाद, क्योंकि एक तो वो बार्बी स्टाइल लहंगा है, दूसरा नीचे की साइड उसमें इस तरीके से रफल की तरह नेट लगाई हुई है ना, तो काफ़ी ज़्यादा फ्लेयर आएगा उस वाले लहंगे में। एंड इस ये वाला लहंगा भी आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। इसका फ्लेयर की मैं बात करती हूँ, पूरा तीन मीटर का आपको इसमें फ्लेयर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, डबल एक्सएल और एक्सएल साइज में आराम से आ जाएगा। कलर बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है एंड इस तरीके के लाइट कलर काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में भी है, अच्छे भी लगते हैं आजकल, तो उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये। अब मैं दिखाती हूँ आपको इसका ब्लाउज़। इसका ब्लाउज़ भी है ना बहुत ही ज़्यादा डिज़ाइनर ब्लाउज़ है एंड बहुत ही अमेजिंग सा आया है। पूरा इन्होंने फैब्रिक दिया है, एटी या नाइन्टी सेंटीमीटर का फैब्रिक दिया है एंड पूरे पे आपको इस तरीके के मिरर देखने को मिल जाएंगे। ये सब भी प्लास्टिक मिरर है। ये ब्लाउज है जो आपके एक्सल डबल एक्सल साइज में आराम से आ जाएगा। आप जैसे चाहो वैसे स्टाइल करके इसे डिज़ाइन करके स्टिच करवा सकते हो, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। फैब्रिक है जो इसका इन्होंने सिल्क फैब्रिक यूज़ किया है एंड क्वालिटी आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। तो इस तरीके का आपको इसमें ब्लाउज मिल जाएगा एंड इसमें जो है ना इन्होंने एक ये वाला फैब्रिक और दिया है, ये इन्होंने स्लीव्स के लिए दिया है। आप देखना पिक में फुल स्लीव्स है, उसके लिए उन्होंने ये वाला फैब्रिक अलग से दिया हुआ है जिससे आप फुल स्लीव्स बनवा सको अपने अकॉर्डिंग। तो इस तरीके का आपको ये फैब्रिक देखने को मिल जाएगा। फुल फैब्रिक की बात करती हूँ ब्लाउज की एक मीटर के आसपास है, उस अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। अब बनवाने के बाद ना अमेजिंग लगेगा ये वाला ब्लाउज। अब मैं बताती हूँ आपको इसका दुपट्टा। दुपट्टा है जो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है एंड मुझे इसका दुपट्टा ही लहंगे में सबसे ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि पूरा आपको ये नेट का दुपट्टा देखने को मिल जाएगा। एंड जो मतलब पूरा लहंगा है जो स्काई ब्लू कलर का है, लेकिन ये वाला दुपट्टा ना बिल्कुल लाइट है, लाइक बिल्कुल लाइट वाला जो स्काई ब्लू कलर होता है ना उस कलर में आपको ये पूरा नेट का दुपट्टा देखने को मिलेगा। एंड सवा दो मीटर का दुपट्टा है, पूरे दुपट्टे पे इस तरीके का बॉर्डर देखने को मिल जाएगा, डिज़ाइन किया हुआ है, ये पूरा पेपर मिरर वर्क ही है वो ही सेम। और चौड़ाई आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है, लेंथ है पूरी सवा दो मीटर की है। ये इन्होंने छोटे छोटे बीच में बूटे बनाए हुए हैं, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। तो इस तरीके का आपको ये दुपट्टा देखने को मिल जाएगा। क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, आप इसे और लहंगा और भी सूट वगैरह के साथ स्टाइल कर सकते हो। ये पिंक कलर का लहंगा है, साइड में इमेज लगा दूंगी। ये भी अभी बिल्कुल न्यू आया है, जितने भी लहंगे शेयर कर रही हूँ सभी बिल्कुल न्यू है, जस्ट अभी अभी आई है ये वाले लहंगे एंड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तरीके का आपको ये वाला लहंगा मिल जाएगा। ये आपको डार्क वाला जो पिंक कलर आता है उस कलर में ये लहंगा है, मर्जेंटा कलर नहीं है बिल्कुल भी। इस तर, इस कलर का एग्जैक्टली आपको दिख रहा होगा वीडियो में, सेम एज it is यही वाला कलर है। एंड खोल के बताती हूँ आपको, एक सेकेंड, पूरा आपको नेट का लहंगा देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा लहंगा है। इस तरीके का इन्होंने वेस्ट दिया हुआ है, पूरा ये सीक्वेंस वाला लहंगा है, विद इसमें जरी का काम किया हुआ है। काफ़ी ब्यूटीफुल है। वेस्ट साइज की बात करती हूँ, अप टू 42 या अप टू 44 है, जो आपके एक्सएल डबल एक्सएल साइज में आराम से आ जाएगी। एंड पूरा लहंगा है, ये भी नेट फैब्रिक में है। ये भी है ना नीचे से है ना इन्होंने पिको किया हुआ है। लाइक ये वाला भी जो लहंगा आएगा ना सेम है ना वो वाले ग्रीन की तरह इसमें रफल वाला डिज़ाइन आएगा, बारबी वाला डिज़ाइन आएगा, जिसका फ्लेयर काफ़ी अच्छा आता है। एंड ऊपर से आपको वेस्ट में सिक्वेंस देखने को मिल जाएंगे एंड नीचे जाते जाते पूरे पे आपको इस तरीके के सिक्वेंस एम्ब्रॉयडरी देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। एंड नीचे आपको इस तरीके का घेर देखने को मिलेगा। अंदर इसमें पूरे में can can इन्होंने लगाया हुआ है इस तरीके की, एंड लाइनिंग लगाई हुई है, दो तीन लेयर है जिससे फ्लेयर काफ़ी अच्छा आएगा। पहनने के बाद बहुत अमेजिंग लगेगा। सबसे अच्छी बात है जितने भी लहंगे शेयर कर रही हूँ सभी बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, इन अफोर्डेबल प्राइस में है एंड अभी लेटेस्ट भी है, तो फंक्शन वगैरह के अकॉर्डिंग काफ़ी ब्यूटीफुल है। इंगेजमेंट है या फिर आप फेयरवेल पार्टी के अकॉर्डिंग लेना चाहते हो, वेडिंग के अकॉर्डिंग लेना चाहते हो, आपकी खुद की शादी है उस अकॉर्डिंग भी काफ़ी अच्छा है। तो इस तरीके का आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल से कलर का लहंगा मिल जाएगा, जो इसको इतना पूरा वन मीटर का इन्होंने फैब्रिक दिया है। साइड में इमेज लगा दूंगी। एंड ये इन्होंने ब्लाउज दिया है, पूरा सिल्क फैब्रिक पे इन्होंने ब्लाउज दिया है। पूरे पे आपको जो है एम्ब्रॉयडरी देखने को मिल जाएगी। ये पूरा है सीक्वेंस जरी का काम किया हुआ है। एक बात है, इन्होंने काफ़ी नीटली किया हुआ है काम पूरा, आपको ऐसा नहीं है कि कहीं से हट रहे हैं या फिर कुछ इस तरीके का कुछ भी नहीं है। एंड पूरा ब्लाउज आपको एक मीटर का देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके एक्सेल और डबल एक्सेल साइज में आराम से आ जाएगा। एंड इस तरीके का आपको बहुत ही ब्यूटीफुल सा दुपट्टा देखने को मिल जाएगा। कलर बहुत अच्छा है एंड चारों तरफ आपको ये वाली जो है लेस देखने को मिल जाएगी। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पूरा सॉफ्ट नेट का दुपट्टा है एंड पूरे पे आपको इस तरीके के जो है बूटे देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। लेस आप देख सकते हो, लेस की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। चौड़ाई भी काफ़ी अच्छी है, लेंथ इन्होंने सवा दो मीटर की दी है। तो इस तरीके का आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा लाइट वेट दुपट्टा देखने को मिलेगा। ये वाला जो लहंगा है आप पिंक और थोड़े थोड़े ऑरेंज कलर के कॉम्बिनेशन में है, कुछ मिक्स में लहंगा है एंड बहुत ही सुंदर सा ये प्यारा सा लहंगा मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको लहंगा बताती हूँ, एक second. Look at this guys, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। पिंक कलर का आपको ये लहंगा मिल जाएगा, पूरे पे पेपर वर्क देखने को मिलेगा। ये इन्होंने इसका वेस्ट दिया है, ये इन्होंने बीच वाला पार्ट दिया है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है। पूरे पे एम्ब्रॉयडरी की हुई है, जरी का काम किया गया है, प्लस इस पे जो है पेपर मिरर लगाए हुए हैं। नीचे की साइड वाला आपको बॉर्डर इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। अगर मैं फ्लेयर की बात करती हूँ, पूरा थ्री मीटर के फ्लेयर का लहंगा है। आप पहले इसका नीचे का बॉर्डर देखिए कितना ज़्यादा ब्रॉड है एंड कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। पिंक कलर का आपको ये पूरा लहंगा देखने को मिलेगा, सेमी स्टिच लहंगा है। अंदर की साइड इन्होंने इसमें लाइनिंग दिया हुआ है एंड नीचे की साइड आपको इसमें डबल can can देखने को मिल जाएगी, जिससे आपको can can लगवाने की भी ज़रूरत नहीं है। एंड वेडिंग वगैरह के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। तो इस तरीके का आपको ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा पिंक कलर का लहंगा मिल जाएगा, फुल फुल पेपर वर्क का। नीचे की साइड का बॉर्डर इसमें मुझे सबसे ज़्यादा प्रिटी लगा। अब अच्छा लग रहा है। इस तरीके के बॉर्डर पहनने के बाद पूरा ट्रेडिशनल लुक आएगा इस वाले लहंगे का। तो इस तरीके का तो इसमें लहंगा दिया है। एंड ब्लाउज बताती हूँ इसका, इसका कलर कॉम्बिनेशन ब्यूटीफुल लग रहा था मुझे, लाइक पिंक येलो एंड थोड़े थोड़े ऑरेंज शेड भी आ रही थी, तो उस तरीके से काफ़ी अच्छा है। वैसे पिंक और येलो कलर की कॉम्बिनेशन में है। एंड ये इन्होंने इसका ब्लाउज का फैब्रिक दिया है, ये इन्होंने फ्रंट पार्ट के लिए ब्लाउज दिया है एंड सेम इन्होंने बैक पार्ट के लिए दिया है। तो दोनों मिलके 90 सेंटीमीटर का फैब्रिक है जो कि आपके एक्सएल और डबल एक्सएल साइज में आराम से आ जाएगा। फैब्रिक काफ़ी अच्छा दिया है, विद अफोर्डेबल प्राइस में भी है, लाइट वेट भी है। एंड दूसरी चीज़ फैब्रिक भी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। ब्लाउज आप अगर डबल एक्सएल साइज तक भी है तो भी आराम से आ जाएगा। लहंगा काफ़ी हैवी है तो ब्लाउज थोड़ा लाइट इन्होंने दिया है। एंड इसका जो दुपट्टा इन्होंने दिया है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। पूरा नेट का दुपट्टा आपको येलो कलर का देखने को मिल जाएगा और इस तरीके की बॉर्डर लगा बॉर्डर लगाया हुआ है, ये पेपर वर्क है एंड चारों तरफ आपको ये लेस देखने को मिल जाएगी। पूरा सवा दो मीटर का दुपट्टा है, चौड़ाई भी काफ़ी अच्छी इन्होंने दी है। तो इस तरीके का आपको ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा दुपट्टा देखने को मिलेगा। गाइस I hope आपको आज का ये कलेक्शन पसंद आया होगा। कलेक्शन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। एंड आप इस वेबसाइट को एक बार जाके चेकआउट कर लो। अगर इस वेबसाइट से कोई और लहंगा या फिर कुछ भी देखना चाहते हो तो डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। एंड मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि कौन सा लहंगा सबसे ज़्यादा अच्छा लगा एंड इस वेबसाइट से कुछ और देखना चाहते हो वो भी बता सकते हो, मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूंगी। तो अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.